मैं जब योग करती हूं तो दस मिनिट के अंदर मेरा मन एक आधर हो जाता है पंद्रा मिनिट में योग करने के बाद लेका अधर तोट जाती है दिहां गांडों के दरद के दरद छला जाता है तो गांडों में दरद होती है तो योग तोटता है जान पी लेगें और शरीर के उरे ज्यान नहीं चाहें, क्या उपाय है? इसलिए पुराना शरीर है, दर्द वाला बिमार वाला शरीर है, जानते हुए आपको एक घंटा बेटों ने कहा है, अगर आप सब आये हो, तो अब भी एक चैर्स है, नहीं तो शुरू में हम जब बढ़ते हैं, जमीन पर ही, अभी सब सेटर में एसी और चैर्स है, क्योंकि अभी आने वाले भुदूर, बिमार, भुदूर गाते हैं, पहले कुमार, कुमार्या होते हैं, सब जमीन पर, ओम शाती भावर में थोड़ी सी कुछी है, सब जमीन पर बेटे हैं, बाबा भी निचे ही बेटे तक भी संद्ली पर नहीं, हिस्ट्री हॉल में देखे के बाबा भी नजदीक जमीन पर ही, सामने ही, उपर से गद्धी संद्ली पर नहीं, मेडिटेशन हॉल में गया तभी, उसके पहले हिस्ट्री हॉल में बाबा भी निचे ही पर चांबर करता यह इसारे दो नोलों तो तीन बज़ाया जोंगद करता है तो इक गंडा दो दो गंडा उटतीन बज़े वड़कन करूं पंदरा मिनिट पांच पर प्रस्ट करता है आप मापि है पांच मिनिट जैसे आपने का पंद्रा मिनिट हमारा एक आप इतने करो उसके बाद नहीं उसके बाद मुद्ली पड़ो उसके बाद उठ करके थोड़ा तेहलो फिर अगर समय है और 15 मिनिट के बाद फिर बैट लो कि शरीर की ताकत देखना पड़ेगा ना किसी को देखो को एक घंटा बैटो नहीं चरीर का दर्द है इतना हम और शरीली बंद भी पारे हैं यह जो पांच प्रश्ट बताया यह चिल्कल करते करते आदा घंटा तक पहुचे क्या तब जाके शरीर शरीर का भान भोल जाएंगे यह तो दर्द होता मच्चर भी काट रहा पाज खुन्द भी होता है पटाएंगे चलेगा आपको क्यों शरीर का भान नहीं है क्यों नहीं है मन बुद्धी इस प्रश्ट उत्तरों में बिजी हो गया अभी प्रश्टर जवाब देते हैं मन बुद्धी पांच परसंट एका पादर होंगी तब शरीर का कोई दर्द और माइक काटा है मच्छर काटा कुछ बदी पता चले हैं बाबा का एक्जाम बदेते ब्रह्मा बाबा जोपडी में योग में बैठता था कैसे अशरी ने आगे बाबा के पाउं से साथ चला रहा तो भी पता नहीं है ब्रह्मा बाबा जोपडी में मदोबन में तपसा करने पड़ता था तो बाद साथ भी पाउं के उपर से गया उतना असी परसेंट मन बुद्धी का रूना भी पांच मिलिक रहा दस परसेंट है ये बड़ाना है एक्टम नहीं हो गया जितनी आपके मन बुद्धी उसी में दिजी हो गया रैसे आप देख लो बच्चा खेलता है खूर dieकल दर्गर ने ऑने के बाद डर्द शुन होता है वहां कियोता है वह क्योंने हो रहे हैं उसका ध्यान खेल में है शौरीब में नहीं है घर आने के बाद खेल हो एया ध्रात हैनो है श्यों पर गया है यहाँ भी डौ çıkल ने जैसे डॉक्टर ऑप्रेशन करता है इंजक्शन देता है काटता है भी पाउ तो भी दर्ब में हो रहा है शरीर है दिखाई भी देता आपको कि नसों का ब्लॉक कर देता है यहां भी यहां का नशा जैसे चड़ता जाएगा तो यहां का शरीर शरीर का भान विच्छा सब भूल जाएगे दर्ब पाउ का सब पता ही चलेगा फिर उटी नहीं चेकेंगे योग के बाद उटो पाउ हिर ले रहा है जड़ हो गया ऐसा होगा कभी जब यह दोनों एक बना उसको बाबा ने का डिटैच को एक साल तरफय करने पड़ती है तब कहते है देवतां इंगे पर कितने साल तरफया किया अब आपका आज एक मिनिट तफस्या एक साल के सवान है रहे हैं वो गित्दी करते ते लागो बर्ष तपस सन दिया और इक एक का पदम गुना गिना जाता है के अब हुआ अब बाबा भी एक का पदम गुना लेता है को चुद ow तो उन्हों ने भी कहां दिर दिरे पांच पांच मेंट बढाता जाओ बाइट कर के नीन दारी है, किसको दिखाने कर रहे हो, किसके लिए करते हो, अपने लिए कर रहे हो, कोई देखने वाला नहीं, बाबा देखता नहीं है, किसी को समय नहीं है, कौन क्या कर रहे हो आप, आप जो कर रहे हो, आपने लिए कर रहे हो, सच्चा इसे, इमामदारी से, इसको बाब बाबा कहता है अपने उपर दया करो, बाबा मेरे पर दया करो नहीं, बच्चे आप अपने उपर करो, अर्थात विधी गुरुवर बेटी